करकराशी, सब्ता की शुरुवात में आपकी व्यस्तता बढ़ी हुई दिखाई दे रही है, यानि सब्ता की शुरुवात आराम से नहीं दिख रही है, दोड़ भाग काफी ज़ादा रहने माली है। प्रेम के मामले में, विवा के मामले में इस सप्ताह में थोड़ी तेजी है, अगर आप अविवाहित हैं या कोई प्रेम संबंध है आपका, तो उस मामले में तेजी आती हुई दिखाई देगी. परिवार में बेवज़ा के तनाव हो सकते हैं, उनसे बचने का आपको प्रियास करना चाहिए देखिए आप भविश्य के लिए अपने करियर के लिए नई नई योजनाए बना रहे हैं, नई नई चीजों को रास्ते पे ला रहे हैं ऐसे में अपनी योजनाओं को आपको गोपनी रखना चाहिए, आपकी योजनाए क्या हैं, आप भविश्य में क्या करने जा रहे हैं, ये दूसरों को मत बताईएगा इस सप्ताह में करियर और धन की स्थिती आपके लिए बिलकुल ठीक बनी रहेगी, वहाँ पर कहीं कोई दिक्कत नहीं है तो देखिए करक राशी वालों के लिए इस सप्ताह में दो बाते महत्तोपून हैं पहली बात आपकी चीजें रास्ते पर आएंगी, मेहनत आपको जादा करनी पड़ेगी और दूसरी बात आप भविश्य के लिए जो योजनाय बना रहे हैं, उनको गोपनी रखिये तो आपके लिए बेहतर होगा अब क्या करना चाहिए? पूरे सप्ताह में आप ब्रिहस्पती देव के मंत्र का जब करें, रोज सुबह 108 बार, ओम ब्रिमटार